Stephen Hawking एक अद्भुत और दृढ़ इच्छा शक्ति वाले महान वैज्ञानिक थे। उन्होंने अपने जीवन में तमाम संघर्षों और कठिनाइयों का सामना करने के बाद असीम सफलताओं को हासिल किया था और विज्ञान के क्षेत्र में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। उन्होंने अपने प्रेरणादायक विचारों के माध्यम से लोगों को जीवन जीने की कला सिखाई एवं लोगों को आगे बढ़ने की प्रेरणा दी थी। तो आइए जानते हैं Stephen Hawking के प्रेरणा देने वाले महान विचारों के बारे में। मैंने देखा है कि वो लोग भी जो ये कहते हैं कि सब कुछ पहले से तय है और हम उसे बदलने के लिए कुछ भी नहीं कर सकते, वे भी सड़क पार करने से पहले देखते हैं।
इधर उधर।
हम सभी अलग हैं, लेकिन हम सभी में मानवता समाई है। पहले अपनाना और फिर उससे गुजारा करना ही इंसानों की आदत होती है। आक्रामकता इंसानों की सबसे बुरी आदत है जो उनकी सभ्यता का विनाश करती है। हमारी बुद्धिमत्ता की सबसे बड़ी उपलब्धि हमें बोलने से मिलती है और हमारे बुद्धिमत्ता की सबसे बड़ी असफलता ना बोलने में है। कभी भी अपनी मानसिकता को असफलता की ओर मत ले जाइए, क्योंकि हमारी सबसे बड़ी आशा ही हमारा भविष्य बनती है। इसलिए हम सभी ने हमेशा बोलते रहना चाहिए। मेरे पास करने के लिए बहुत कुछ है। व्यर्थ समय गंवाने से मुझे नफरत है। बुद्धिमत्ता बदलाव को अपनाने की काबिलियत है। ऊपर सितारों की तरफ देखो, अपने पैरों के नीचे नहीं। जो देखते हो उसका मतलब जानने की कोशिश करो और आश्चर्य करो कि क्या है जो ब्रह्मांड का अस्तित्व बनाए हुए है। उत्सुक रहो। मेरे सेलिब्रिटी होने का सबसे बड़ा नुकसान यह है कि मैं किसी को बताए बिना दुनिया में कहीं भी नहीं जा सकता। काले चश्मे पहनकर बाहर निकलना मेरे लिए पर्याप्त नहीं है। मुझे व्हीलचेयर पर बैठकर दुनिया की सैर नहीं करनी। कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि प्यार, खुशी और सुंदरता जैसी बातें किसी अलग समुदाय के लोगों के लिए बनी है जो विज्ञान से अलग हो, लेकिन मुझे ऐसा कभी नहीं लगता। चाहे ज़िंदगी जितनी भी कठिन लगे, आप हमेशा कुछ ना कुछ कर सकते हैं और सफल हो सकते हैं। अन्य विकलांग लोगों के लिए मेरी सलाह होगी, उन चीज़ों पर ध्यान दें जिन्हें अच्छी तरह से करने से आपकी विकलांगता नहीं रोकती और उन चीज़ों के लिए अफसोस नहीं करें जिन्हें करने में ये बाधा डालती है। आत्मा और शरीर दोनों से विकलांग मत बने। जो लोग अपनी आईक्यू के बारे में डींगे हाँकते हैं वे लूजर होते हैं। पहली बात, हमेशा अपने पैरों की तरफ देखने के बजाय तारों की तरफ देखें। दूसरी बात, कभी भी किसी काम को अधूरा न छोड़ें, क्योंकि आपका काम ही आपको पहचान दिलाता है और काम के बिना जीवन अधूरा है। तीसरी बात, यदि किस्मत से आप अपना प्रेम ढूंढने में सफल रहे तो उसे हमेशा याद रखें और कभी अपने से दूर न करें। मैं सिर्फ एक बच्चा हूँ जो कभी बड़ा नहीं हुआ। मैं आज भी क्यों और कैसे जैसे प्रश्न पूछता हूँ और परिणामगत मुझे इसके जवाब भी मिलते हैं।